Hey everyone, you're most welcome to ExamVat and uh, CUET का जो एप्लीकेशन है, जैसा हमने पहले डिस्कस किया था कि सिक्स एंड जो अप्रैल है उसको स्टार्ट होगा। सो, यहाँ पे स्टार्ट uh, होगा किस वेबसाइट पे होगा, ये वेबसाइट ऑलरेडी यहाँ पे लिखा हुआ है, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया गया है जो आप सिक्स ऑफ अप्रैल को आप स्टार्ट कर सकते हो। बट यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो ये है कि CUET is the first time, so कहीं ना कहीं we are facing some problems regarding to application and everything. So यहाँ जो सबसे इंपॉर्टेंट होगा वो होगा सब्जेक्ट को डिसाइड करना। सब्जेक्ट क्या रहने वाला है, क्योंकि मोस्टली uh, स्टूडेंट्स जो हैं वो JNU को चूज़ करेंगे या BHU में जाएंगे या DU में जाएंगे, तीन जो टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं। लेकिन यहाँ जो कुछ यूनिवर्सिटीज़ के अभी तक uh, कहीं की नोटिफिकेशंस आ चुके हैं कि सिलेबस किस तरह का रहने वाला है, किस तरह के सब्जेक्ट पे वो लोग एडमिशन लेने वाले हैं, वो सारी चीज़ें उन्होंने डिक्लेयर कर दी। मैं आपको एक एग्जाम्पल यहाँ पे समझाऊंगा इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का। उसके बाद मैं बात करूंगा खासकर उन स्टूडेंट्स के लिए जो लैंग्वेज के फील्ड में जाना चाहते हैं। For example they want to join JNU और इफ्लू एंड या फिर जामिया के अंदर लैंग्वेज के फील्ड में आना चाहते हैं। लेकिन यहाँ पे जो एक क्लैरिटी है लैंग्वेज वालों के लिए वो किस तरह आई है, इफ्लू का क्या स्टैंड रहा है, या फिर मैं बात करूँगा यहाँ पे आपका जो एंट्रेंस है उससे रिलेटेड क्या क्या आपको खासकर फोकस रखना पड़ेगा, किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है एट the time of जब आप एप्लीकेशन फिल कर रहे होंगे, वो सबसे पहले हम समझ लेते हैं। हम यहाँ पे जो नोटिफिकेशन की बात करें, होता क्या है कि आ, अगर मैं अपने दो साल का जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे एक टीचिंग एक्सपीरियंस रहा उसके थ्रू एक चीज़ मैं समझ पाया कि स्टूडेंट्स कई बार मिस्टेक करते हैं सब्जेक्ट का सिलेक्शन करने में। खासकर अगर आप स्टूडेंट हैं और आप डोमेन चुन रहे हैं, suppose that you want to join BHU या फिर आप DU, अगर BHU general aptitude के बेस पे केवल जो आपका एडमिशन है वो नहीं लेता है, then of course आप अगर DU आना चाहते हैं डोमेन चुनेंगे। यहाँ एक इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का अगर आप सब्जेक्ट लिस्ट देखेंगे, जो उन्होंने डोमेन सब्जेक्ट का लिस्ट दिया है, वहाँ पे उन्होंने क्या किया है कि कोड बताया, जैसे 101 हो गया, 102 हो गया, 103 हो गया। अब ये कोड सारे के सारे याद रख पाना भी पॉसिबल नहीं है, और यहाँ पे जो कोड होगा उसी के बेस पे आपका डोमेन होगा, ठीक है। अब सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो कब हो जाएगी आपको, अगर आपने जब आप एप्लीकेशन फिल कर रहे हैं, आप अपने सब्जेक्ट चूज कर रहे होंगे, तो उस टाइम पे अगर आपने कोई भी गलत कोड यहाँ से चुन लिया तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम होने वाला है। क्यों होने वाला है? क्योंकि सपोज that 103 जो कोड है वो आपने क्रॉस चेक नहीं किया, उसके जो भी नोटिफिकेशन है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का या फिर किसी और यूनिवर्सिटीज़ के जो भी आएंगे उनमें आपने नोटिफिकेशन में ये चेक नहीं किया कि 103 जो था वो POL SCI का था या हिस्ट्री का था। लेकिन मैंने आपको बोल दिया कि नहीं यार 103 हिस्ट्री का भर दो, आपको नहीं पता था, आपने ना ही क्रॉस चेक किया और आपको जाना था हिस्ट्री के अंदर। ये मान लो डोमेन किसका था, POL SCI का था, 103 किसका था, POL SCI का था। अब आपने मेरे कहने पे या किसी और के कहने पे यहाँ पे 103 को हिस्ट्री का समझ के फिल कर दिया।
ने जब एडमिशन आपका होता है या उससे पहले जो एक प्रोसेस होता है आपका जो एग्ज़ाम का एग्ज़ाम का जो प्रोसेस आपका होगा उसमें अगर हम बात करें तो POL SCI की जगह आपको क्या, यहाँ पे आपको POL SCI में आना था लेकिन आपने क्या भरा, हिस्ट्री का भरा हुआ है। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो क्या हो गया कि एग्ज़ाम आपको क्या फेस करना पड़ेगा, हिस्ट्री का फेस करना पड़ेगा। अब जब आप हिस्ट्री का एग्ज़ाम फेस करेंगे तो कहीं ना कहीं ये सबसे इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके लिए कि आप आने वाले टाइम में जब आपके रिजल्ट्स आएंगे तो ऑफकोर्स आपको हिस्ट्री का नॉलेज नहीं था, और हिस्ट्री का नॉलेज ना होने की वजह से तो आपको आपका जो पसंदीदा College है, पसंदीदा यूनिवर्सिटी है, जिस जहां आप जाना चाहते थे वहां नहीं पहुंचेंगे। हो सकता है आपको फिर जनरल एप्टीट्यूड के बेस पे कोई यूनिवर्सिटी लेनी पड़े, वहाँ पे डोमेन सब्जेक्ट का फिर जो इम्पोर्टेंस वो ख़त्म हो जाए। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो ये है कि जनरल एप्टीट्यूड की मैं बार बार क्यों बात कर रहा हूँ, क्योंकि ये क्लियर है कि जैसे अगर हम इफ्लू की बात करें, English and foreign language university है ये EFLU, English and foreign language university की बात करते हैं, इसके तीन कैंपस हैं। एक आपका मेन कैंपस इसका हैदराबाद में जहाँ पे लैंग्वेज पढ़ाया जाता है, एक शिलोंग में है, और एक आपका जो कैंपस है वो कहाँ पे, लखनऊ में है। यूजी की अगर मैं बात करूँ तो इफ्लू का कहना है कि हम केवल दो चीज़ों के ऊपर एडमिशन लेंगे। एक तो आपका फर्स्ट सेक्शन जो है, फर्स्ट सेक्शन में क्या है, फर्स्ट सेक्शन में केवल इंग्लिश, ठीक है, आप अगर देखें तो फर्स्ट सेक्शन में क्या है, केवल इंग्लिश। ऐसा ही सेम किसका है, साउथ बिहार यूनिवर्सिटी जो है, साउथ बिहार का जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, उसने भी यही कहा है कि पार्ट वन में हम इंग्लिश को ही लैंग्वेज के तौर पे लेंगे और लैंग्वेजेस को नहीं लेने वाले हैं। तो इंग्लिश ग्रामर यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका। दूसरा इन्होंने क्या कहा कि दूसरा हम जो कंसिडर करेंगे वो करेंगे जनरल एप्टीट्यूड। जनरल एप्टीट्यूड के ऊपर हम ऑलरेडी अपने एक वीडियो में बता चुके हैं कि जनरल एप्टीट्यूड में आपका रीजनिंग होता है, आपका जनरल साइंस होता है, जीके होता है, करंट अफेयर्स का पार्ट रहता है, क्वांट रहता है, ये सारी चीज़ें किसमें होती हैं, जनरल एप्टीट्यूड में होती हैं। तो यहाँ पे जनरल एप्टीट्यूड अगर आपने नहीं पढ़ा है अपने, आप लैंग्वेज के फील्ड में जाना चाहते हो, क्योंकि इफ्लू के अंदर जो ज़्यादातर अप्लाई करने वाले स्टूडेंट्स होते हैं वो लैंग्वेज के होते हैं। ऑफकोर्स वहाँ पे यूजी के अंदर लैंग्वेज ही होता है, मास कम्युनिकेशन भी होता है, कोरियन लैंग्वेज भी वहाँ आ चुका है। आप लोग लिस्ट जो है पीडीएफ उसका EXAMVAT ऑफिशियल जो हमारा Telegram Channel है उसमें ऑलरेडी अपलोडेड है, आप वहां से देख सकते हैं कि वहां पे कौन-कौन से कोर्सेज हैं, तो वो लिस्ट ऑलरेडी वहां अवेलेबल है। तो यहाँ पे एक चीज़ क्लियर हुआ कि जो लैंग्वेज से रिलेटेड यूनिवर्सिटीज है, और इस बेस पे एक चीज़ यहाँ भी क्लियर होती है कि हो सकता है जेएनयू भी आने वाले दिनों में जब अपना नोटिफिकेशन जारी करेगा यूजी के लिए, तो यहाँ पे एक चीज़ शायद ये भी क्लियर करे कि हम इंग्लिश और जनरल एप्टीट्यूड को ही कंसिडर करेंगे। यहाँ पे जो पहले वाला पैटर्न था उसको हो सकता है कि जेएनयू भी, ज़्यादातर चांस यही है कि जेएनयू भी उसको कंसिडर नहीं करेगा जो पुराना पैटर्न था। ठीक है, हमने स्टार्टिंग में जब दिसंबर में हम लोग क्लासेस स्टार्ट कर रहे थे तो हमने एक चीज़ कही थी कि हम लोग जैसे क्लासेस करेंगे तो उसको थोड़ा हाइब्रिड मॉडल पे करेंगे कि वहाँ पे आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, POL SCI वो सारी चीज़ें कवर कराएं। हम लोगों ने वो करवाई भी, तो उससे फ़ायदा क्या हुआ इन स्टूडेंट्स को, अगर यहाँ पे कंट्री जीके वाला पार्ट हट जाता है तो उनको टेंशन नहीं है, ऑलरेडी मैथ्स वाला पार्ट है वो करवा दिया, उससे फ़ायदा क्या मिला उनको, एक लंबे समय के लिए प्रिपरेशन करने का टाइम मिला और वही कंसेप्ट पे काम करने का मौका मिला जो हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे। तो यहाँ एक सबसे बड़ा जो है वो है कि जनरल एप्टीट्यूड मेजर जो यूनिवर्सिटीज़ हैं जो ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है जनरल एप्टीट्यूड। तो आपको यहाँ पे इस पर फोकस करना है। बाकी आपको जो जो डोमेन चुनेंगे आप, जब आप डोमेन चुनेंगे तो डोमेन हंड्रेड परसेंट आपको कोर्सेज का क्या मिलेगा, कोड मिलेगा, ठीक है। कोड आपको बहुत ध्यान से देखना है कि कोड किस सब्जेक्ट का क्या है, क्योंकि कोड बहुत मैटर करेगा। एक मिस्टेक आपका आने वाला कल जो होता है उसे हो सकता है ख़राब कर दे। तो मैं नहीं चाहूँगा कि आप एक गलत कोड चुने फॉर्म में और चुनने के बाद आपको एग्ज़ाम में जाके रियलाइज़ हो कि आपने किसी के कहने पे या फिर बिना वेरीफाई किए ये इतनी बड़ी मिस्टेक कर दी जिसका उस टाइम कोई सॉल्यूशन नहीं होगा और वो आपका अटैम्प्ट एक तरह से वेस्ट जाता है, या फिर आपको अपने मन पसंदीदा यूनिवर्सिटी, अपना मन पसंदीदा कॉलेज मिलने में बहुत प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। तो इसलिए फॉर्म भरते समय सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आपको अपने डोमेन सब्जेक्ट्स को फोकस करके चलना होगा, ठीक है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो ये है कि बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हैं कि क्या यूनिवर्सिटी को चुनना होगा। तो ऑफकोर्स एप्लीकेशंस में यूनिवर्सिटी मैटर नहीं करेगी, क्योंकि आप डोमेन चुनेंगे उसके बाद बाद में जो काउंसलिंग होगी कॉलेज वाइज होगी, वहाँ आप CUET के जो कार्ड है, जो स्कोर कार्ड है, उस बेस पे जाके एडमिशन के लिए आप अपना अप्लाई कर पाएंगे, उसकी काउंसलिंग का हिस्सा बन पाएंगे। वो अपना कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ के लेवल पे होंगी, तो उसमें कोई इशू नहीं है, बहुत आसानी से आप लोग उन चीज़ों को कवर कर पाएंगे। तो यहाँ जो सबसे इंपॉर्टेंट आपको जानना है वो ये जानना है कि एक तो फॉर्म में आप लोग एक और मिस्टेक करते हैं, वो करते हैं आप लोग अपने एड्रेस को लेके। आप एड्रेस को लेके बहुत बड़ी मिस्टेक करते हैं। एड्रेस को लेके क्या मिस्टेक करते हैं, आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट जहाँ का होता है वहाँ का ना डाल के जहाँ रह रहे होते हैं वहीं का डाल देते हैं। उसका घाटा क्या होता है, बाद में आपको at the time of admission आपको जहाँ रह रहे होते हैं वहाँ के डोमिसाइल्स वगैरह दिखाने पड़ते हैं। तो कोशिश करिए कि ऐसी कोई मिस्टेक ना करें आप, जो खासकर आपको बाद में एडमिशन के टाइम पे दिक्कत का सामना करना पड़े, ठीक है। तो एक एड्रेस वाला जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। एड्रेस का अगर कोई भी ऐसा आपका है, एक बार क्लैरिफाई कर लीजिए कि आपके डॉक्यूमेंट्स कहाँ के हैं। आप दिल्ली में रह रहे हैं, मुंबई में रह रहे हैं, मैटर नहीं करता है, लेकिन अगर आप रहने वाले आगरा से हैं, आपके डॉक्यूमेंट्स आगरा के हैं, तो आप अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं, अपने डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, अगर आपको एप्लीकेशन फॉर्म अपलोड करने को बोल रहा है तो वहाँ पे अपलोड करिए, वो डॉक्यूमेंट अपलोड करिए। दूसरी चीज़, बहुत सारे स्टूडेंट एक कंफ्यूज हैं कि डॉक्यूमेंट्स जो हमें चाहिए होंगे वो डॉक्यूमेंट्स क्या रिसेंटली चाहिए होंगे, एकदम नए बने हुए चाहिए? ऑफकोर्स नहीं चाहिए होते हैं। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सा पॉइंट है, जब आपका एडमिशन होता है तो एडमिशन टाइम पे आपको बोला जाता है कि आपको वो डॉक्यूमेंट चाहिए। आप अगर आपके पास मान लो कोई डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है, सपोज that आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट तो बार बार बनता नहीं, लेकिन कास्ट सर्टिफिकेट है, कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास अभी अवेलेबल नहीं है और एप्लीकेशन फॉर्म भरने तक आपको बन भी नहीं सकता, तो घबराने की जरूरत नहीं है। आप अपना पुराना वाला अपलोड करिए और जब आपका एडमिशन होगा तब उसका नया अपडेट वर्जन और पुराना वाला दोनों लेके उस यूनिवर्सिटी में चले जाइए, आपके एडमिशन में कोई प्रॉब्लम नहीं आता है। ये ऑलरेडी जो JNU के एडमिशन और DU के एडमिशन में ये चीज़ें हमने देखी हैं। तो पहले तो क्या होता था, DU में तो केवल परसेंटेज बेस पे होता था, तो इतना नहीं होता था, लेकिन अभी जब एग्जाम बेस पे होगा तो ये चीज़ प्रैक्टिकली JNU में देखने को मिलती थी पहले, तो उसके लिए भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो फॉर्म भरते समय ये गलतियाँ तो बिल्कुल ना करें। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो है आपका जो Syllabus के रिगार्डिंग आप लोगों को प्रॉब्लम आ रहा था, आपको ये लग रहा था कि यार इस Syllabus में क्या क्या डिफिकल्टीज आएंगी, उनके ऊपर हम एक नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे, आपको पूरी एक एक चीज़ क्लियर करेंगे। जस्ट वेटिंग फॉर JNU का नोटिफिकेशन और आ जाए, क्योंकि देश के मैक्सिमम जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनका लगभग एक पैटर्न समझ में आ चुका है हमें। लैंग्वेज वाला इफ्लू ने क्लियर कर दिया कि यहाँ पे वो क्या क्या पूछने वाला है, तो बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होने वाला आप लोगों के लिए। तो बहुत सारों के मन में डर बैठा हुआ कि क्या होगा क्या नहीं होगा, तो एकदम आराम से तैयारी करिए आप लोग। क्लास ज्वाइन करना क्लास करिए, नहीं करना मत करिए, कोई इशू नहीं है। और अपडेट्स के लिए और डेली करंट अफेयर के पीडीएफ्स के लिए ExamVat official Telegram channel जरूर ज्वाइन करें, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। बाकी CLASSES आपके 14 अप्रैल से स्टार्ट हो रही हैं, तो अगर आप CUET के लिए आज ज्वाइन करना चाहते हैं तो रजिस्ट्रेशंस ओपन हो चुके हैं। रजिस्ट्रेशंस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया, आप जाकर रजिस्टर कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हैं ताकि आप लोग वहां से अपडेट्स ले पाएँ, CLASSES के लिए रजिस्टर कर पाएँ। खैर, इस वीडियो में सबसे महत्वपूर्ण पार्ट ये था कि आपको सब्जेक्ट क्या चुनना है, और खासकर सब्जेक्ट को चुनने को लेकर जो डोमेन वाला पार्ट है, जो लैंग्वेज वाले स्टूडेंट, उनको एक चीज़ चलते चलते और क्लियर कर देना चाहूँगा कि यहाँ पे जो लैंग्वेज होगा, अगर इस तरह का पैटर्न रहा, इफ्लू का जैसा पैटर्न आया, तो आपके लिए लैंग्वेज डोमेन में नहीं होगा, तो लैंग्वेज फिर आपको डोमेन सब्जेक्ट के तौर पर नहीं चुनना है, ठीक है। बाकी आपका कोई भी डाउट है कमेंट करिए, और उसके अलावा आपको हमारे व्हाट्सएप का डायरेक्ट लिंक दिया गया है, उस पर आप मैसेज कर सकते हैं और टीम जो है वो पूरा आपको हेल्प करेगी वहाँ पे regarding to your doubts and exam pattern and everything. So वहाँ आप मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं, अपना अपना जो भी प्रॉब्लम है वो ड्रॉप कर सकते हैं उस मैसेज के through. And ExamVat official join करना मत भूलिए, और अगर चैनल पर नए हैं तो Subscribe भी कर लीजिए ताकि आपको अपडेट्स मिल जाएँ। Thank you very much, see you in next video, wish you all the best.